यहाँ इस वीडियो में हम बात करेंगे implantation क्रैम्प की। ये जो है ये कब होगा और कहाँ होगा, कहने का मतलब बॉडी के किस पार्ट में होगा, कितने देर के लिए होगा और किस दिन होगा, इस पूरी चीज़ों की जानकारी सिंगल एक वीडियो में मैं देने वाली हूँ। मेरी बहुत सारी सब्सक्राइबर हैं जिनको बहुत इन चीज़ों को लेकर कन्फ्यूजन लगती है कि कब उनका implantation क्रैम्प होता है और क्या ये जो चीज़ें होती है implantation क्रैम्प, ये प्रथम लक्षण के तौर पे सभी महिलाओं में पीरियड मिस होने से पहले सब में अपीयर हो जाती है। बस आपको जानकारी का थोड़ा सा वो रहता है, आप आपको जानकारी नहीं रहता है कि implantation क्रैम्प जो होता है कहाँ, कब और किस दिन और कितने देर के लिए होगा। इस कारण से आप अब तक अपनी प्रेगनेंसी को समझ नहीं पाई है कि शायद आप प्रेग्नेंट है या फिर नहीं है। तो चलिए इस वीडियो के अंदर एक सीक्रेट तरीका, एक सीक्रेट लक्षण बताया जाएगा। ये वीडियो बिल्कुल हट के होगा। जितने भी आप लक्षण की वीडियो देखती हैं उन सब में कहीं ना कहीं आपको डाउट रह जाता है, लेकिन इस वीडियो में कोई भी डाउट नहीं हो रहने वाला है। जो भी चीज़ें होगी वो आमने सामने होगी। तो चलिए पहले वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं श्वेता और SAHELI CLUB में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। अगर पहली बार आए हैं चैनल पे, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक कीजिएगा। यह है implantation क्रैम्प। ये कब होता है? सीधी सी बात है, पीरियड मिस होने के पहले आपको हो जाता है। यानी कि आपने ओवल्यूशन में ट्राई किया, उसके आठ दिन के बाद, उसके एक वीक के बाद आपको ये implantation क्रैम्प होता है। ये कहाँ होता है अगर बात किया जाए तो ये पेट के हिस्से में होता है, नाभि के नीचे में, या तो लेफ्ट साइड में आपको क्रैम्प होगा या तो राइट साइड में आपको क्रैम्प होगा। देखिए होता क्या है, जब आपको पीरियड्स आते हैं तो वो बीचों बीच में होता है दर्द, नाभि के जस्ट नीचे होता है। लेकिन implantation क्रैम्प हल्का सा लेफ्ट जाइए हल्का सा राइट जाइए, दोनों में से किसी एक जगह पे हल्का इस तरीके से प्रेस करने पे आपको दर्द की समस्या होगी। या कई महिलाओं ने तो अगर आप अपने बॉडी को आई क्लोज करके बहुत ज़्यादा ऑब्जर्व करना चाहती हैं तो बिना टच के भी आपको ये क्रैम्पिंग जो होता है पेट के निचले हिस्से में आराम से समझ में आ जाएगी। अब यह है कि ये किन महिलाओं को होता है, ये सभी महिलाओं को होता है जिनको जिनको जिन्होंने प्रेगनेंसी कंसीव की है और ये प्रथम लक्षण के तौर पे सामने आ चुका है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि ये कितने देर के लिए होता है। अगर देर की बात किया जाए तो वो दो या तीन दिन के लिए होता है। दो या तीन दिन के बाद ये आपको क्रैम्पिंग जो होती है वो समाप्त होती है। और जो implantation क्रैम्पिंग होती है इसके अंदर दो या तीन चीज़ें कनेक्ट होती हैं, जैसे कि पेट के हिस्से में दर्द आपको ऑलरेडी पता चल गया, पैरों में भी दर्द की समस्या होने लगती है, घुटने के नीचे। और अगर एक और बात की जाए तो हमारे बॉडी का जो बेसल बॉडी टेम्परेचर है वो बेसल बॉडी टेम्परेचर भी बढ़ जाता है इसके कारण। अब यह है कि implantation क्रैम्प के साथ साथ और क्या होता है, देखिए आपको एक ब्लीडिंग होगी जिसे हम प्रेगनेंसी की ब्लीडिंग मेरी कुछ सब्सक्राइबर बोलती है, या आप चाहे तो उसे implantation bleeding कह सकते हैं। वो बहुत ही कम अमाउंट के होत, में होता है, जैसे कि इस तस्वीर के थ्रू देख सकते हैं, ये सिर्फ एक दिन के लिए ही होता है। तो ओवरऑल इस वीडियो के अंदर मैंने आपको सारी जानकारी दे दी। मैंने ये बताया कि implantation क्रैम्प जो होता है वो कब होता है, कहाँ होता है, कितने दिन के लिए होता है, किनको होता है, वो सभी महिलाओं को होता है जिन्होंने प्रेगनेंसी कंसीव की है। बस ज़रूरत होती है नोटिस करने की। आई थिंक गाइज इस वीडियो को देखकर आपको दूसरा implantation क्रैम्प की वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर भी कुछ पूछना है, कुछ रह गया है, मन में डाउट है तो मुझे नीचे कमेंट कर सकती हैं। Thanks for watching. तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।